वहीं S.L. Samu की कंपनी City Water Utilities Limited का और अंगाबाद में पानी सप्लाई का 795 करोड रुपे का कॉंट्राक्ट रद कर दिया गया है सुभाज चंद्रा समु की कंपनी पर और अंगाबाद में गंदा पानी सप्लाई करने और सही तरीके से काम न कर पाने का रूप है City Water Utilities Limited सुभाज चंद्रा के S.L. Samu की कंपनी है और अंगाबाद City Water Utilities Company Limited को और अंगाबाद में पानी का संकट खड़ा करने की सजा भुगतनी पड़ी है शहर में साफ पानी की आपूर्ती न कर पाने की वज़े से सुभाज चंद्रा के समु की कंपनी City Water Utilities Limited का 795 करोड रुपए का करार रद कर दिया गया है ये करार अंगाबाद नगर निगम ने रद किया है शहर के अंदर लिके जैसे Water Condemption का जो मसला है जहां पर गंदा पानी आता है या डैनेज का पानी आता है पुरानी जो लाइने थी और अंगाबाद की जो 30 साल पहले सिमिट के लाइन ने बिचाई गई थी हमसे ये वाइदा था कि ये सिमिट के लाइनों को हटा कर हम लोही की लाइन ये बिचाई जाएंगे कॉस्टिंग की ये उन्होंने बिचाई में कमजोर हुए हर माज़ पर ये कमजोर पड़े और ये प्रस्ता सबने मिलकर मंजूर किया और हमने उनको हटाए गया सुभाज चंद्रा के एसल समो की कमपनी Water Utilities Limited को साल 2014 में और अंगावाद शहर में पानी की सप्लाई का ठेका दिया गया था PPP प्रजेक्ट के तहद Water Utilities कमपनी को ये ठेका तीन साल के लिए मिला था Agreement के तहद कमपनी को पैठन डैम से और अंगावाद तक पाईपलाई बिचा कर शहरवासियों को पानी की सप्लाई करनी थी लेकिन दो साल होने को है कमपनी ने अभी तक आधा काम भी नहीं किया था शहर में जो पाईपलाईन है उसके मेंटरनेंस का भी बुरा हाल है आरोप है कि पाईपलाईन में सीवेच का पानी मिल जाता है जिससे लोगों के घरों तक गंदा पानी पहुंचता है अरंगाबाद नगर निगम ने चार जून को सिटी वाटर यूटिलिटीस कमपनी को टर्मिनेशन नोटिस जारी कर 30 दिन में जवाब मांगा था पानी सप्लाई का कॉंट्रेक्टर रद्ध होने के बाद कमपनी ने औरंगाबाद जिला अदालत का दरवाजा खटखटाया है जिस पर 6 अगस्त को सुनवाई होनी है इसरारुद्दिन चिष्टी न्यूज वर्ल्ड इंडिया औरंगाबाद औरंगाबाद में पानी की सप्लाई का करार रद्ध होने और लोगों की शिकायतों पर हमने एसल समू से जुड़ी कमपनी सिटी वाटर यूटिल्टीज लिमिटेड को इमेल भेज कर उनकी प्रतिक्रिया मांगी लेकिन अब तक किसी तरह का कोई जवाब हमें नहीं मिला है झाल